नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM News Bulletin में उन तमाम खबरों की चर्चा करेंगे जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण हैं, लेकिन उसके पहले आज की हेडलाइंस पर डालते हैं एक नज़र। पीएम केयर्स फंड को लेकर सर्वोच्च न्यायालय का बड़ा फैसला, कहा पीएम केयर्स फंड को एनडीआरएफ में ट्रांसफर करने की आवश्यकता नहीं, फैसले के बावजूद भी नहीं थम रहे सवाल। अरुणाचल प्रदेश की स्वायत्त परिषदों ने की प्रदेश को छठवीं अनुसूची में शामिल करने की मांग, अभी तक असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा में लागू होती है छठवीं अनुसूची। तो चलिए अब बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। पीएम केयर्स फंड पर विपक्ष और एक्टिविस्ट की ओर से सरकार पर लगाए जा रहे आरोपों के बीच शीर्ष अदालत ने एक अहम फैसला सुनाया। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि पीएम केयर्स फंड को नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड में ट्रांसफर करने की कोई आवश्यकता नहीं है। एक एनजीओ की दायर याचिका को खारिज करते हुए शीर्ष अदालत ने कहा कि पीएम केयर्स फंड के पैसे को एनडीआरएफ में ट्रांसफर करने का आदेश नहीं दिया जा सकता। आपको बता दें कि एनजीओ ने कोरोना महामारी के चलते फंड्स को ट्रांसफर करने का निर्देश सरकार को देने की मांग की थी। याचिका में आरोप लगाया गया था कि पीएम केयर्स फंड में आए पैसों की जानकारी देने से बचा जा रहा है। शीर्ष अदालत के इस फैसले पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि अदालत के पास इस फंड में पारदर्शिता लाने का मौका था, जिसके अपने अस्पष्ट और संदेहास्पद नियम हैं। सर्वोच्च न्यायालय के जस्टिस अशोक भूषण की अगुवाई वाली बेंच ने कहा कि एनडीआरएफ में स्वैच्छिक योगदान दिया जा सकता है क्योंकि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट में इसके लिए संवैधानिक रोक नहीं है। दूसरी ओर भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता जेपी नड्डा ने कहा कि पीएम केयर्स फंड पर न्यायालय का फैसला कांग्रेस के गलत इरादों के लिए एक बड़ा झटका है। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि पीएम केयर्स फंड में कानूनी अनिवार्यताओं और पैसों के पारदर्शी प्रबंधन के लिहाज से पारदर्शिता एकदम स्पष्ट है। श्री प्रसाद ने कहा कि पीएम केयर्स फंड ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए अब तक इकतीस सौ करोड़ रुपए का योगदान किया है, जिसमें से 2000 करोड़ रुपए वेंटिलेटर्स के लिए, 1000 करोड़ रुपए प्रवासी मजदूरों के लिए और 100 करोड़ रुपए वैक्सीन विकसित करने के लिए दिया गया है। आपको बता दें कि पीएम केयर्स फंड को लेकर शुरू से ही विवाद हो रहा है। वहीं सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ अधिवक्ता प्रशांत भूषण ने कहा कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट का सेक्शन 46 साफ तौर पर कहता है कि आपदा के समय कोई भी पैसा आता है तो वह एनडीआरएफ में आता है, इसलिए किसी नए फंड को बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है।
प्रशांत भूषण ने फंड को लेकर सरकार पर सवालिया हमला करते हुए कहा कि आखिर ऐसा क्यों है कि पीएम केयर्स फंड का न तो सीएजी से ऑडिट हो सकता है और न ही आरटीआई के जरिए जानकारी मांगी जा सकती है, जबकि एनडीआरएफ की सीएजी ऑडिट कर सकता है और इसमें आरटीआई भी प्रभावी होती है। यह पहला मौका नहीं है जब फंड को लेकर विवाद खड़ा हुआ है। इससे पहले भी पीएम केयर्स फंड को लेकर पीआईएल दाखिल किया गया है। इस समय इलाहाबाद हाईकोर्ट में भी एक पीआईएल लंबित है। इन विवादों से एक बात तो साफ है कि पीएम केयर्स फंड में कुछ तो गड़बड़ है। बीते कुछ दिनों से अरुणाचल प्रदेश के दो स्वायत्त परिषद अर्थात ऑटोनोमस काउंसिल पूरे अरुणाचल प्रदेश को भारतीय संविधान की छठवीं या अनुच्छेद 371 ए के दायरे में शामिल करने की मांग कर रहे हैं। वर्तमान में छठवीं अनुसूची असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्य में लागू होती है और अनुच्छेद 371 ए नगालैंड को विशेष राज्य का दर्जा देता है। भारतीय संविधान की छठवीं अनुसूची असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के लिए प्रावधान करती है। आपको बता दें कि वर्तमान में अरुणाचल प्रदेश न तो पांचवीं अनुसूची में है और न ही छठवीं अनुसूची में। यह इनर लाइन परमिट या आईएलपी के अंतर्गत आता है। आईएलपी की अवधारणा औपनिवेशिक शासकों द्वारा अपनाई गई थी, जिसका उद्देश्य पूर्वोत्तर भारत में जनजातीय आबादी वाले पहाड़ी क्षेत्रों को मैदानी भागों से अलग करना था। इस अवधारणा की उत्पत्ति Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 से हुई है। वर्तमान में आईएलपी का मुख्य उद्देश्य आईएलपी के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों में अन्य भारतीय नागरिकों को बसने से रोकना है, ताकि स्थानीय आदिवासी समुदायों की रक्षा की जा सके। इसके अलावा भारतीय संविधान की पांचवी अनुसूची में आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा और राजस्थान के क्षेत्र शामिल हैं। संविधान सभा की बोरदोलोई समिति की सिफारिश माने तो छठवीं अनुसूची को पूर्वोत्तर के आदिवासी क्षेत्रों को सीमित स्वायत्तता देने के लिए तैयार किया गया था। समिति ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि आदिवासी क्षेत्रों के विकास के लिए एक प्रशासनिक प्रणाली की आवश्यकता है। इसमें मैदानी इलाकों के लोगों के शोषण से इन आदिवासी क्षेत्रों की सुरक्षा के लिए और उनके रहन-सहन, तौर तरीके और रीति रिवाजों के संरक्षण का आह्वान किया गया। आपको बता दें कि संविधान की छठवीं अनुसूची के क्षेत्र में जनजातीय क्षेत्रों को स्वायत्त जिलों के रूप में गठित किया गया है और स्वायत्त जिलों को राज्य विधान मंडल के तहत स्वायत्तता का अलग दर्जा दिया जाता है। इसमें 10 स्वायत्त जिले हैं। असम, मेघालय और त्रिपुरा में तीन-तीन स्वायत्त जिले हैं, जबकि मिजोरम में एक ही स्वायत्त जिला है। इतना ही नहीं, प्रत्येक स्वायत्त जिलों में एक अलग क्षेत्रीय परिषद भी हो सकती है। स्वायत्त क्षेत्रीय परिषद और स्वायत्त जिला परिषद के जरिए आदिवासियों को विधायी और कार्यकारी शक्तियों का प्रयोग करने की स्वतंत्रता दी गई है।
इस संदर्भ में संसद और राज्य विधानसभाओं के जरिए अगर कोई कानून पारित होता है तो उसे इन क्षेत्रों में तब तक लागू नहीं किया जा सकता जब तक कि राष्ट्रपति व राज्यपाल स्वायत्त क्षेत्रों के लिए कानूनों में संशोधन के साथ या इसके बिना उसे अनुमोदित न कर दें। इसके अलावा तमाम स्वायत्तताओं के बावजूद छठवीं अनुसूची में शामिल क्षेत्र राज्य के कार्यकारी प्राधिकरण के बाहर नहीं है। इतना ही नहीं, राज्यपाल स्वायत्त जिलों का निर्माण व पुनः व्यवस्थित करने का अधिकार रखता है। ऐसी सभी स्वायत्त जिला और क्षेत्रीय परिषद अधिकतम 30 सदस्यों से मिलकर बनती हैं, जिसमें से चार सदस्यों को राज्यपाल नामित करता है, जबकि शेष को चुनाव के माध्यम से चुना जाता है। लेकिन बोडोलैंड प्रादेशिक परिषद में अपवाद स्वरूप छियालीस सदस्य हैं। और अब अंत में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर एक नजर। राकेश अस्थाना को बीएसएफ का महानिदेशक नियुक्त किया गया। वर्तमान में आईटीबीपी के प्रमुख एसएस देशवाल बीएसएफ महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार संभाल रहे थे। राकेश अस्थाना बीएसएफ के सत्ताईसवें महानिदेशक होंगे। राकेश अस्थाना गुजरात कैडर के उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। इन्होंने अपने सेवा काल के दौरान सीबीआई में अधीक्षक, पुलिस उप महानिरीक्षक, अतिरिक्त निदेशक और विशेष निदेशक पद पर अपनी सेवाएं दे चुके हैं। बीएसएफ के महानिदेशक नियुक्त होने से पूर्व वे नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के साथ नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का अतिरिक्त प्रभार संभाल रहे थे। भारत के प्रख्यात शास्त्रीय गायक पंडित जसराज का 90 वर्ष की उम्र में 17 अगस्त को अमेरिका के न्यू जर्सी में निधन हो गया। पंडित जसराज का जन्म वर्ष 1930 में हरियाणा में हुआ था। पंडित जसराज भारतीय शास्त्रीय संगीत के सबसे प्रमुख गायकों में से एक थे। ये मेवाती घराने से ताल्लुक रखते थे। मेवाती घराना एक संगीत का स्कूल है। पंडित जसराज ने एक अनोखी जुगलबंदी की रचना की थी, जिसमें महिला और पुरुष गायक अलग-अलग रागों में एक साथ गाते थे। इस जुगलबंदी को जसरंगी नाम दिया गया था। मधुराष्टकम श्री वल्लभाचार्य जी द्वारा रचित भगवान कृष्ण की बहुत ही मधुर स्तुति है, जिसे पंडित जसराज ने अपने स्वर के माध्यम से घर-घर पहुंचाया था। भारत सरकार उन्हें साल 1975 में पद्मश्री, 1990 में पद्म भूषण और 2000 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया था। साल उन्नीस सौ सतासी में उन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी ने Delhi Meerut regional rapid transit system के निर्माण का समर्थन करने के लिए एक बिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण को मंजूरी दे दी है। इस प्रणाली का उद्देश्य दिल्ली और मेरठ को जोड़ने वाले पारगमन विकल्पों की स्थापना करके क्षेत्रीय कनेक्टिविटी को बेहतर बनाना है। यह प्रणाली एनसीआर क्षेत्रीय योजना 2020-21 के एकीकृत परिवहन नेटवर्क में तीन प्राथमिकताओं वाले रेल गलियारों में से पहली है।
यह परियोजना स्टेशन भवनों, रेलवे पटरियों, रखरखाव सुविधाओं, बिजली आपूर्ति और कर्षण के निर्माण के लिए है। इसके अलावा यह उन्नत और उच्च प्रौद्योगिकी सिंगल सिस्टम को उपयोग करेगा, जिसमें मल्टी मॉडल हब होंगे जो मोड के साथ सुगम इंटरचेंज सुनिश्चित करेंगे। दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र की आबादी का सैंतीस फीसदी है। इस प्रकार यह परियोजना शहर में भीड़ को कम करने में मदद करेगी। प्रत्येक वर्ष 19 अगस्त को विश्व मानवता दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस उन लोगों के लिए समर्पित है जो मानवता के लिए कार्य करते हैं और इसके लिए उन्होंने अपने पूरे जीवन को समर्पित कर दिया है, जिससे पूरे विश्व में मानवता कार्य करने की प्रेरणा और संदेश दिया जा सके। आपको बताते चलें कि विश्व मानवता दिवस की शुरुआत साल 2008 में प्रस्ताव पारित करके किया गया था। इस प्रस्ताव को स्वीडन द्वारा लाया गया। 19 अगस्त 2003 को इराक में महासचिव के विशेष प्रतिनिधि सर्जिया पिएरा डी मेलो की मृत्यु बम विस्फोट से हो गया था। इस घटना में उनके 21 सहकर्मी भी मारे गए थे। इसी घटना के बाद इस पहल की शुरुआत हुई थी। हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रीय मौसम विभाग ने बताया कि दक्षिण कैलिफोर्निया रेगिस्तान में डेथ वैली के फर्नेस क्रीक में तापमान चौवन दशमलव चार डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार डेथ वैली के ग्रीनलैंड रेंच में 10 जुलाई 1913 को छप्पन दशमलव सात डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया था। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार उनकी भी पृथ्वी की सतह पर दर्ज किया जाने वाला सबसे अधिक तापमान है। आपको बताते चलें कि डेथ वैली उत्तरी अमेरिका के मोजावे रेगिस्तान के पूर्वी कैलिफोर्निया में एक रेगिस्तान घाटी है। यह मध्य पूर्व और सहारा रेगिस्तान की तरह पृथ्वी पर सबसे गर्म स्थानों में से एक है। डेथ वैली को शैतान का गोल्फ कोर्स के नाम से भी जाना जाता है। यह एक रिफ्ट घाटी का भी उदाहरण है। यहाँ पर डेथ वैली की तली में नमक का एक बड़ा ढेर अवस्थित है। महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के आदेश पर गोवा के राज्यपाल सत्यपाल मलिक को मेघालय का राज्यपाल नियुक्त किया गया। वहीं महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को गोवा का अतिरिक्त कार्यभार सौंपा गया है। यह नियुक्ति राज्यपाल के कार्यभार संभालने के दिन से मानी जाएगी। बतौर राज्यपाल सत्यपाल मलिक बिहार और 2018 में जम्मू कश्मीर के राज्यपाल के रूप में भी प्रभार संभाल चुके हैं। आपको बता दें कि इनके गवर्नर रहते हुए कश्मीर में अनुच्छेद 370 के प्रावधानों में बदलाव किया गया था। सत्यपाल मलिक भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं। 20 फरवरी 2004 को श्री मलिक ने भाजपा को ज्वाइन किया था। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको जरूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए TARGET with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।